नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपना ओलाइन इस्टिटूट टार्गिडवी तालोप में, मैं रभीतिवारी आप सभी सदस्यों का स्वागत करता हूँ उत्तर प्रदेश लोग सिवा, आयोक द्वारा आयोजट की जाने माली परिक्षाओं की तयारी से लाखों ब्यरती प्रदेश के जोड़े हुए हैं और आप सभी लोग बहुत सारी परिक्षाओं की तयारी कर रहे हैं आज हमारे मुखे भी से होंगे कौन सी वेकिंसी 2023 में आ सकती है, किस पर-पर कितनी भरती हो सकती है, नोटिफिकेशन और एक्जाम कब तक हो सकता है सिक्षक परक से जोड़ी हुई कुछ परिक्षा नए आयोग से होनी है, लेकिन उनकी अधियाचन भी आयोग के पास है, उन पर भी हम लोग बातचीत करेंगे तो कब तक ये भरती हैं आ सकती है, उनके बारे में बात करेंगे, कितने पदों का अधियाचन आयोग को प्राप्थ हो चुका है लगबग अगर हम इस प्रिकरिया में जाएं, तो आयोग के पास से समय 5774 पदों का अधियाचन प्राप्थ है यहां पर कुछ नोटिफिकेशन आपके रुके हुए है, जो एक से डेड़ महिने में किलियर होके जारी हो जाएंगे तो जो लोग भी RO, ARO और B.O की परिक्षाओं की तयारी कर रहें, वो सभी लोग सकेत रहें, आप तयारी करते रहें क्योंकि जल्द ही आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, हाला कि जितने पदों का अभी तक आयोग के पास अधियाचन है, वो पद कम है लेकिन जैसे कि आपने देखा कि अधियाचन जितने पदों का होता है, उससे पदों की संख्या बढ़ती जरूर है PCS का भी जब फॉम आया था तो पद 173 थे, लेकिन अब आप सभी लोग सुन रहे हैं कि PCS पर भी पदों की संख्या बढ़ गई है तो यहाँ पर भी पदों की संख्या बढ़ेगी, तो मैं आपको बता दूँ कि 2023 के लिए लगभख कितने ऐसी बेकेंसी जिनका अधियाचन जो है आयोग के पास है राज़की इंटर कॉलेज में महला प्रभखता 116 साहेक अध्यापक पुरुष 221 साहेक अध्यापक महला 1708 साहेक समिक्षा अत्कारी एयारो 84 पदों का दियाचन है उपकारापाल अत्कारी 30 पदों के लिए जिलाल संख्या कल्यान अत्कारी 8 पदों के लिए यात्रीमाल का पदों की संख्या के हिसाब से देखें तो इन अध्याचन बहुत कम है लेकिन निश्चत रूप से माल लेजिए कि आप में से जो लोग भी यहाँ पर तयारी कर रहे हैं यहाँ पर एयारो की उसका भी अधियाचन है और निश्चत रूप से इन पदों की संख्या होगी तो आपने से जो लोग भी तयारी कर रहे हैं उम्मिद है वह सवाल एक से और महीने में किलियर हो जाएगा और मैं सभी को चिठ्थी बेच की मांगा है कि कौन-कौन सी सम्मधित विभागों को जल्द ही जब इसको हल कल लिया जाएगा तो यह वेकंसी आपको देखने को मिलेगी, तो 2023 में आपको ROARO और BOP की वेकंसी देखने को मिल सकती हैं, इसके लिए आप मालने, जैसे ही नए आयोग का गठन होगा, ये जो परिक्षाएं परिक्षाओं पर भी एक इसपष्ट द्रिष्टी हो जाएगी कि इसका क्या मामला है, जून के अंत तक क्यारी करें, निश्चित रूफ से आपको अच्छी खबरे मिलेंगी, हाँ एक निरासा की बात जरूर है कि पद कम है, लेकिर पद निश्चित रूफ से भरेंगे, क्योंकि जब देखे PCS का फॉम आया था तो 173 पद थे इस बात, लेकर अब हम लोग सुन रहे हैं कि पदो से तयारी कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूँ, रात में 9 बजे, PCS, ROARO और B.O के लिए, पिरतेक रात 9 बजे, संस्था, चुनिंदा प्रस्णों की एक निसुलक सरिंखला चला रही है, जहां पर आप अपने रिवीजन को अच्छे से कर सकते हैं, आप अपनी तयारी को सकते हैं, गुड़ी अध्यापकों की टीम के साथ बो सरिंखला लगातार चल लई है, चालिस से ज्यादा सत्र हो चुके हैं, आप उसको लावर मतले, हमारे पास ROARO और B.O के बैच भी है, अगर आपको तैयारी करनी है, तो यह हमारे कांसलर सदस्थों की नमबर है, ROARO और B.O के बैच प्रारंबो मुख परिक्षा के दोनों के लिए है, ROARO भी प्रारंबी को मुख परिक्षा के लिए है, और खंड सिक्षा अतकारी भी प्रारंबी को मुख परिक्षा के लिए है, तो अगर आपको प्रिविस लेने हैं, तो आप यह कांसलर सदस्थों की नमबर ह में अपने प्रिविष्ट को सुनिष्चित करा सकते हैं लगातर प्राई लिखाई चल लेए अपसे प्राणा में से ही आपको इबेक्स मिल जाएंगे तो बहुत अनभवी अध्यापकों की टीम है उन अनभवी अध्यापकों की टीम के साथ आप मिनी तैयारी करिए और जब प्रेकेंसिया उसको निश्चत रुख से अपना चैनल सुनिष्ट लगाई अनन्त सुपकामना उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी अनन्त सुपकामना संस्था हमेशा आपको इस प्रकार की जानकारिया देती रहेगी आगे भी हमेशा नोटिफिकेशन पानने कि य आपको प्रदान करती रहेगी जैसे भी अपडेट होंगी हम सबसे पहले आपकर सोचाते हैं बहुत बहुत धर्नमाद नमस्का